तो आज हम देखेंगे 500 गज का आप ब्यूटिफुल घर बड़ी सी अलिवेशन है क्यों लग रही है क्योंकि नॉर्मल सीलिंग के अंदर हमने सिर्फ 6 इंचीज के अंदर प्ले की है वो नींग आती है ना उसके लिए हम बेट रूम दिखाएं आपके दो डबल डॉर के फ्र ड्राइंग रूम अमेजिंग अमेजिंग लुक में ड्राइंग रूम है घर तो बहुत देखेंगे लेकिन यूनिक डिजाइनिंग में ऐसा ब्यूटिफुल घर जो कि एक महल नुमा घर है 5BHK का बहुत ही सुन्दर डुपलेक्स हाउस डिजाइन और अमेजिंग लुक के अंदर से इसकी फ्रेंट अलिवेशन देखेंगे जहां पर बहुत ही यूनिक डिजाइनिंग घर है देखिए 50 फूट की इसकी अलिवेशन है और 50 फूट को फ्रेंट को हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि यार आपको लगे है बोड़ी सी अलिवेशन है क्यों लग रह अलिवेशन डिजाइनिंग है बॉस वाइट ग्रे और लाइट ब्राउन के साथ तिंच जो कर रहा है जो कॉम्बीनेशन ऑफ ब्लेंडिंग ऑफ मिक्स्टर्स और मुटीरियल्स है मज़ेदार लुक और यहां पर हमारे एडिया जिफैंड है कि यहां से हमारी प्रॉपर प प्रॉपर डिजाइंड यहां पर आपको पहले भी दिखा सकता दिया है तो यह जो घर डिजाइन किया गया है रिनोंड आर्टिटेक्ट संदीव चकरबती जीए अगर जो आपने इनकी कंसल्टेशन लिए तो नीचे की मोबाइल नबर पर हमें कॉल कीजिए हमारे घर बड़ा है ना तो आप दो गेट लगाए वास्तु फ्रेंडली रहता है तो जो हमारे पुरानी घर की हवेलियां होती थी उसमें भी हम बड़े-बड़े दर्वाजे लगाते हैं क्योंकि वहीं से आपका पॉस्टिव इनर्जी जाएगा फ्रेंड वैंवान आज हम आया है पांसुगज का घर देखने जो की एक चंप चंप करता हुआ घर है जैसी मैं एंटर किया जो मेरी सबसे पहली नजर पड़ी यहां पर इटालियन मार्बल का वर्क ब्यूटिफुल फिनिश के साथ यहां पर आपको पनी स्क्रीन पर नजर आ रहा है उसके एंटर करती ही मैं थोड़ा सा नक्षा समझा दो यहां से हम एंटर किये थे यहां पर आपका ब्यूटिफुल हमारा है ड्रॉइंग रूम एरिया यहां पर हमारी है मॉडुलर कीचन यहां पर आपका लॉंज एरिया यहां पर आपकी डाइनिंग एरिया यहां पर आपका मं यह हमारा है देखिए कितना सुन्दर नौmayı हमें उप में और महिंग कार है यहां पर हमने प्ले किया गया है लाइट बेज के साथ यहां पर हमने एक Зचे और के जहां पर बड़ी बड़ी आठाट या दसदसी चीजी सीलिंग डाउन सीलिंग कराते हैं लेकिन वह मज़िदार लुक नहीं यहां पर आपको एक राजुग की तरह महल की तरह एरिया जिसमें हमने डिफाइन किया है देखिए वाल पेपर के साथ प्ले करते हुए हमने वीटिफुल यहां पर हमने उसको तरह किया कि आपका प्राइवसी पूरी मेंटे रहे तो इस तरह की साथ हमने देखा इसका बीटिफुल एपारे अरिया यहां पर हमने चलेगे इसकी modular kitchen जो की एक beautiful modular kitchen है भाईया मज़ा आज है ऐसी modular kitchen देखके space defined किया गया हमारे chimney area यहाँ पर gas shop पड़ी हुई है यहाँ पर बड़ा सा pantry unit यहाँ पर आपके दो double door के fridge पड़े हुए है यहाँ पर अंदर ही आप sitting में अगर जो आपने अलग से dining में नहीं जाना तो यहाँ पर आपके sitting के लिए दो dining table एक simple सा dining table भी पड़ा हुआ है उसके साथ ही यहाँ पर आपके लिए microwave otg's के लिए spaces utility kitchen हमने different अलग से बनाई है उसके साथ यह सारे के सारे tinted glass के साथ black tinted glass के साथ beautiful area defined है उसके साथ ही यहाँ पर चलेंगे इसके attached launch area के तरफ एक beautiful amazing look में launch area देखिए यहाँ पर आप अराम से बैठके tv enjoy कि यह बड़ा सा LED TV unit और यहाँ पर आप enjoy कर सकते हैं सारे के सारे हमने areas defined है और ceiling में देखिए simple ceiling design में यह छोटे-छोटे lamps उसको greetings दे रहे हैं चीजे मज़ेदार जो चीजे अच्छी लगती है उसके साथ ही यहाँ पर देखिए हमने बंदीर area defined है जो कि आपका basically हमने उसको वास्तु फ्रेंडली रखा है उसको north east direction में बनाके कि आपका जब face हो तो north east direction में हो उसके साथ मैं जो आपको बता रहा था कि हमने entrance पर dual entry का काम किया गया था कि आपके यहां से हमने proper party area यहां पर एक तरह से बार area पड़ा हुआ है और वहां से कोई आपके office में यह एक तरह से office भी बना सकते हैं या लेकिन हमने इसको party area defined किया यहां पर हम आराम से party कर सकते हैं और यहां से बार area के साथ area defined है इस तरीके से कि वह entrance में है कि कोई हमारे club घर के साथ उसकी club भी नहीं हो इसके साथ ही हमने चोटा सा powder room बनाए एक spacious powder room जहां पर हमने luxury feel दे रखी एक चोटे से powder room में और यहां से देखिए कितना सुंदर tap design है यहां से पानी आएगा बहुत उपर से चल रहा है पानी तो अलग सी tap designing के साथ यह area defined है कि कोई आये तो लगे आपको luxury feel में आपका area से उसके साथ ही यहां से हमारी first floor को stairs जा रही है बहुत ही सुंदर area defined है जहां पर हमने profile lighting के साथ एक चोटा सा शेंडियर भी आपको अपनी स स्क्रीन पर नजर आएगा चलेंगे इसके first bedroom के अंदर spacious bedroom आप अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे तकरीब 15-20 का लंबा चोड़ा कंबरा जहां पर हमारा king says bed लगने के बावजूद ऐसा space लग रहा है कि यह बड़ा ही soothing लग रहा है क्यों लग रहा है कि यहां पर देखिए सीली डिजाइनिंग सोबर में हमने सीलिंग में कोई भी काम नहीं सिक्स इंचीज में प्ले किया हुआ और शियर कर्टन के साथ यह कर्टन है हमारी जो की पूरे पूरे वाल तक टॉप तक लेके गए उसके साथ हमारा वाट्रॉब एरिया जहां पर हमने फ्लूटेट एरिय अधर यह एरिया डिफाइंट है रहे हैं मज़ेदार लुक में वाइट कलर के अंदर एरिया लुक और उसके साथ ही चलेंगे इसके अटाइज वाश्रूम एक ऐसा वाश्रूम भाया मुझे प्यार हो जाए भी नहोंगा तो मैं ऐसी ही वाश्रूम में दिखिए यहां पे ह अलग से हमने उसके सिटिंग करके तो ऐसी चीज़ें कहां पर मिलेंगी डिजाइनिंग के अंदर दिमाग सोच विकिए कि जब हम बना रहे हैं तो ऐसा चीज बनाएं बहिया लोग कहें कि बहिया जी तो आप भी रहे हम तो काट रहे हैं तो ऐसे जीने वाले घर की इसके बाद चलेंगे इसके back courtyard areas की तरफ जहां पे ने सारे-सारे planters का से इसे इधाइन पर आपे चलेंगे और यहां पर हम ने प्रॉपर defined एरिया जहां पर हमने वाशिंग के लिए प्रॉपर स्पेस बनी है मैं लगा स्पेस भी और उसको अच्छे से कवर किया गया है सारे के सारे स्क्योटी से केमरास विए आपको इस क्रीम पे देख रहे हैं उसके पार चलेंगे इसके से के बिद्रूम की तरफ बेखिए इसमें हमने लाइट ब्लूओ और लाइट ग्रे और लाइट ग्रे रेकिए इसकी बैक और वॉल से ना तो मज़ेदार लूक अमेजिंग अमेजिंग फिनिश क के साथ ये घर as it is मज़ेदार लुक दे रहा है देखिए यहां पर आपके सारे के सारे L-shape में curtains आते हैं उस तरीके के curtain designs हैं यहां पर आपका देखिए फैन भी लगा हुआ तो उस तरीकी से मज़ेदार उसके साथ ही अटाइज हमारा dressing area और wardrobe area यहां पर चोटा सा vanity यहां पर आपका प्रोपर वेट स्पेसिस के अधिया दिखिए यहां पर आपका सारा walking showers देखिए कितना बड़ा यहां पर आपका walking shower है तो यह एक बार एक की टाई होदी है ना उतना बड़ा है कि यार मज़ा आज है उसके बाद चलेंगे इसकी फर्स टूर की तरफ जहां पर हमने बीटिफुल डिजाइनिंग करके स्टेर्स देखिए इसमें हमने अलिमीनियम के साथ family ग्लास का सथ बीटिफुल और यहां पर हमारे सारे सारी सारी स्टीयल अमेजिंग उसके साथ यहां पर आकर यहां बहुत ही इयोदि प्रफायल लाइंटिंग का वॉक और दूसरा मज़ा मैं भी दिखाता हूँ आपको, यहां पर आपका एक बड़ा सा लक्जरी में वाश्रूम है, जहां पर आपका जिकूजी पड़ा हुआ है, यहां पर जिकूजी में आपना एक घंटा बढ़ा बैट चाहिए, और उसके बाद जब आप उठेंगे जिकूज जहां पर आपका बड़ा सा मिरर रहा है, मज़ा आ रहा है देखके भी मेरी शकल आई है, इतनी बड़ी तो मज़ा आता हुए, उसके बाद ही चलेंगे इसके, जो मैं आपको गुल रहा है कि बेड्रूम में आप सुने जाएंगे, तो ऐसा बेड्रूम होना चाहिए, तो ऐ यहां पर अलग से लाँज एरिया, हाना डिफरेंट लाँज एरिया के साथ आप अपर नाम से इंजॉआई कर सकते हैं, मज़ा दाख लुक और आप अमेजिंग डिजाइनिंग के साथ अटाइज्ड हमारा ड्रेसिंग एरिया, देखिए, कितना सुन्दर ड्रेसिंग एरिय और वाकिंग शॉबर्स के लिए अलग से जगा तो ऐसी फील में बिड्रूम हो और ऐसी लक्शरी फील में चीजें हो तो मज़ेदार अमेजिंग लुक और उसके साथ ही यहां पर आपको टीटी एरिया डिफाइंड है, उसके साथ ही यहां पर आपको फॉन टेलिवेशन के सामने जो चीजें दिख रही थी ना बॉस वुड़न का एरिया और यह सारी जीजे तो इस तरीके की यह देखिए वुड़न एरिया का डिफिनेशन और यहां पर पैश्योर या शाम को चाहे पीजिए मज़ा आ जाएगा बॉस क्या ओवराल लुक में घर आपको भी तक बनाया हुआ है जो आपको मज़ेदार लुक देगा तो चीजें ऐसी बनाई गई है कि यह वंडर्फुल लुक में और छोटे-छोटे चीजी को हमने स्पेशियस एरिया बनाया है उसके साथ ही अटाच वाश्रूम जो की एक लग्जरी फिल्म में वाश्रूम है और अमेज स्रीके की डिजाइनिंग भी करवा सकते हैं और इसके साथ ही है मैं जुवारा इस जिकोजी रूम में आ गया हूँ तो चैनल पर पहली बार आए प्लीज हमें फॉलो कर लें मिलते हैं अगले वीडियो में जैहें दोस्तों